जेल का ताला तूटेगा जेल का ताला तूटेगा अपने जारखन की इस प्रवात्तारा मैदान से इतनी जोर से आवाज लगाएंगे कि होटबार जेल में पैठे हेमन जी को पूरे जारखन की आवाज सुनाई देनी चाहिए जोर से हम लोग सब बोलेंगे जाहिन मैं दिल्ली से चलके आया हूँ छे माईने मुझे नरंदर मौदी ने जेल में रखा हमारे सब सबरनेता अर्विंद केजरिवाल जी जेल में है प्रधान मंत्री मौदी जी ने दिल्ली के मुख्य मंत्री मेरे पती अर्विन केजिवाल जी को जेल में डाल दिया आपके भी चहेते मुख्य मंत्री हेमन स्वरेंच जी को भी जेल में डाल दिया क्या सही किया उन्होंने हम तो कहते हैं भाटपा के तीन जमाई EDIT CBI यही है उन लोगों को लगा दिया गया भाई हेमन स्वरेंच जी को जेल में डाला गया संजेज सिंग जी जेल रहकर के आरे और केजिवाल जी को जेल डाला गया इससे पहले मेरे पिता पर पिता को जेल में जागी हम पे कई केश में कदमे हुए कल्पना जी बोल देती भाई एक गाना गा दीजिएगा आप लोग लेकिन एक साथ गाओंगे मेरे बताईए हाथ उठागे बताईए मोदी जी को सुनाई देना चाहिए तुम तो धोके बाज हो वादा करके भूल जाते हो रोज रोज मोदी जी तुम ऐसा करोगे रोज रोज मोदी जी तुम जूट बोलोगे जनता जो रूठ गई फिर हाथ मलोगे अरे तुम तो धोके बाज हो वादा करके भूल जाते हो तो ये धोके बाज लोगे इनके जासे में मत आईएगा और मोदी जी तो इतने बड़े कलखा रहे हैं कि अमिता बचन, शारुक खान, सर्मान खान सब फेल है इतना नोटन की करते हैं जाय जाय खान आप सभी को जोहार है अपनी बाते रखने से पहले आज मैं हेमन सोरें जी का पत्र लेकर के आई हूँ जो उन्होंने जेल से बेचा है सबसे पहले मैं आपसे दर्ख्वास करना चाहूँगी कि उन्होंने जो भी लिखा है आज मैं आपके सामने पढ़ने वाली हूँ क्योंकि ये सारा संदेश आप सभी के लिए जार्खंड वासियों के लिए पूरे देश वास्तियों के लिए है तो क्रिप्या करके इसको जरूर ध्यान से सुनियेगा उल्गुलान की धर्थी जार्खंड में आयोजीद उल्गुलान नयाय महा रैली में पूरे जार्खंड के विफिन गाउं पंचायत तोले से आई हुए बड़े बुजूर्ग, माताएं, बच्चे, बेहने और मेरे साथियों साथ ही मेरे पूरे देश से आई हुए इंडिया महा गडबंधन के नेतागणों को धर्थी आबा, बिर्सा मुंडा, सिद्धुकानों सहीद, सहीद, अमीर शहीदों कि इस पावन धर्ती पर मैं बिर्सा कारा से ही आप सभी को हार्तिक अभिनंदन और जुहार करता हूँ आज इस महा रैली में मौजूद राच निर्माता दिशम गुरू शिबु सोरेन जी को चरन स्पर्ष करता हूँ साथियों आज छारखन उल्गुलान रैली में आपके साथ नहीं हो आपको मालूम है कि विगत चार सालों से विपक्ष मेरे विरुद शर्यंत रच रच कर आखिरकार एक बेबुनियाद आरोब के में मुझे कई धाई महीनों से बिर्सा जेल में बंद करके रखा है और इसी प्रकार हमारे महागडबंदन दल के आम आदमी पार्टी के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल जी को भी उनके सहयोगियों के साथ दिल्ली के तिहार जेल में डाल रखा है साथियों ये आजादी के बाद पहली बार है जब किसी पार्टी के शेश नेता एवं मुख्य मंत्रियों को और मंत्रियों को चुनाव के ठीक पहले सूनियोजित तरीके से बेबुनियाद आरोंपों पर जेलों में डाला जा रहा है खैर कोई बात नहीं मुझे आज जेल में रहते हुए भी खुशी हो रही है कि जिस लोकतंतर की रक्षा और हक अधिकार की लड़ाई को हम लड़ रहे हैं उसे हम ही नहीं बलकि देश के और विफिन राज्यों के दल और क्रांतिकारी नेतागन वही लड़ाई लड़ रहे है साथियों आज का ये जारखन उल्गुलान महारैली से जारखन्डी भाईयों की के नामने से कई बातों का पता चल रहा होगा जी हाँ साथियों उल्गुलान का मतलब ही है अब और नहीं चलेगी ठगों की सरकार लोगतंत्र लुटने नहीं देंगे सम्विदान खत्म नहीं होने देंगे देश तूटने नहीं देंगे मेरे साथ आप लोगजोर से बोलिये इंकलाब जिन्दाबाद साथियों 2024 का लोग सभाचुनाव चल रहा है एक तरफ हम सब इंडिया महापगडबंधन के लोग है और दूसरी तरफ पूझी पतियों की जमात और शरियंत्रकारी केंद्र सरकार एंडिये के लोग साथियों आज देश एक विशम परिस्तिती से गुजर रहा है विगत 2014 से केंद्र में भाज़पा एंडिये की सरकार चल रही है और दोदो बार देश की जनता ने एंडिये को सरकार बनने का मौका भी दिया देश की सरकार का जनाधार को देश की लोगों ने दे दिया पर पूरे देश की राज्यों की सरकार का जनाधार एंडियों को नहीं दिया परंतु 2014 में एंडिये सरकार बनते ही पूरे देश के राज्यों में अपना कबजा चाहते हैं आपने सुना ही होगा विबिन सूचना तंत्र के माध्यम से कि गैर भाजपा सरकार राज्यों को किस तरीके से परेशान और उनके साथ सौतेला वेभार किया जा रहा है कहीं सरकार गिराई जा रही है तो कहीं MP MLA खरीद फरोध की जा रही है जो गैर भाजपा सरकार उनके साथ नहीं आते हैं तो इसका उधारन है कि आज हम जेलों से आप तक बंदी पत्रों के माध्यम से संदेज भेजना पड़ रहा है साथियों यह देश हमें भीग में नहीं मिली है इस देश को पाने के लिए अंगिनत शहादत हुई है कई इतिहास की किताब हमारे सोतंतरता सेनानियों के नाम से पटे पड़े है साथियों विगत कई साल के शरियंद्र कफल NDS को 2014 में पूर बहमत से सरकार बनाने को मिली देश के लोगों को बड़ी चतुराई से सपने दिखाए आखों में धूल जोका गया हर जाती धर्म के लोग को मूर्क बनाया गया बड़ी चतुराई से 2014 से आज तक देश के यूबा, महिला, बुजर्ग, किसान, आदिवासी दलितों को ठगा गया ऐसे जैसे एक स्टेश में दिखाने वाला जादुकर किस तरह पूरे देश को अलग-अलग माध्यम से अलग-अलग सूशना तंत्रों के माध्यम से देश वासियों को निरंतर ठगने का प्रयास चल रहा है इस चुनाब में बड़े प्यमाने पर केंद्र एजन्सियों का दुर्यूप्यों किया जा रहा है उनके माध्यम से विपक्ष की अवास को कुचलने का काम शुरू हो रहा है आज केंद्र सरकार ऐसे-ऐसे कानून का निर्मान कर रही है जिससे देश वासियों को तो नुकसान होना ही है चाहे वो किसी भी वर्ग जाती धर्म का ही क्यों ना हो साथी साथ इस देश के लोकतंत्र को भी खत्रा होगा और संविधान को भी खत्रा होगा साथियों जारखन देश का सबसे गरीब राज्य है यहां के लोग गरीब हैं पर जारखन गरीब नहीं है हमारे प्राकृतिक संसाधनों से पूरा देश चलता है इसके पदले में हमें क्या मिलता है पलायन, विस्थापन, भुकमरी, बिमारी हम अपना हक मांगते हैं तो हमें जेल में डाल दिया जाता है साथियों बहुत सारी बाते हैं कहने को वर्तमान केंदर सरकार के कर्तुतों के बारे में अगर बाते शुरू की जाए तो रात और दिन कम पड़ जाएगा साथियों हम जानते हैं जारकन आदिवासी बहुल राजे है आप सभी को याद होगा नहीं तो मैं याद दिलाता हूँ कि राज अलग होने के बाद राज में विधान सभा सीटों की संख्या बढ़ाने के लिए राज में परिसीमन का प्रस्ताव बढ़ गया था जिसे बड़ी संख्या में आदिवासी ओं आरक्षित सीटों की संख्या घटाने की बात कहीं जा रही थी तो उस समय हमारे दिशुम गुरू शिबू सुरेन जी के नित्रत्म में पूरे राज में सदन से लेकर के सड़क तक विरोध किया गया और इस विरोध के फल सुरूब आज हमारे राज में परिसीमन लागू नहीं हो पाई जब ये चर्चा चली उस समय भी केंद्र में भाज़पा की ही सरकार थी 2026 तक के लिए इसको टाल दिया गया यह विशय वर्थमान लोगसपा चुनाव के बाद फिर से राजी के सामने आने वाला है जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि केंद्र सरकार जिस तरह से नए नए कानून बना रही है उन कानूनों में सबसे अधिक प्रभावित आदिवासी छेत्र और आदिवासी समदाय को होने जा रहा है जारखंडी सदियों से जल जगल जमीन के लिए लड़ाई लड़ता रहा है जल जगल जमीन के लिए हमारे अनेक पुरवजों ने अपनी सिहादत दी है और आज के परिपेक्ष में केंदर सरकार की सोच आदिवासी दलित पिछडा मजदूर किसान विरोधी रहा है और इनके दस साल की कारिकाल में सबसे अधिक और बड़े ही निर्मम तरीके से आदिवासी समुदायों को और उनके अनुसूचिक छेत्रों पर इनकी बुरी नजर है उधारन के तौर पर आप देख सकते हैं दिगत कई महीनों से मनिपूर जल रहा है वहां के आदिवासी बहु बेटियों की इज़त लूटी जा रही है पूरा देश देख रहा है पर केंदर सरकार चुप है आज तक केंदर सरकार रेखोई सूद नहीं ली है ये है इनका आदिवासी प्रेम लटाक को छटी अनुसूची में डालने का वादा कर वर्सोट तक ठगा गया और अंद में छटी अनुसूची गोशित करने से मुकर गई आज वहां के भ्यानक ठंड में भी लोग शुनी की डिग्री में भी अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं ये है इनका आदिवासी प्रेम साथियों देश में सभी अधु शिडियूल एरिया पर इनके गिद नजर है जारकण में कई महतपून और समवेदन शील कानूल लागू हैं जैसे C&D Act, SPT Act, Wilkinson Act इतियादी अगर NDA सरकार 2024 की चुनाव जीतती है तो राज और देश के आदिवासीों के ऊपर बहुत बड़ा खत्रा बन जाएगा इसलिए किसी भी कीमत पर जारकण को बचाना है अपने जारकण की इस प्रवात्तारा मैदान से इतनी जोर से आवाज लगाएंगे कि होटवार जेल में पैठे हेमन जी को पूरे जारकण की आवाज सुनाई देनी चाहिए जोर से हम लोग सब भोलेंगे जय हिंद्ध जय हिंद्ध झए जय जारकण जय जारकण दिशुम गोरो शीबो सोरेन जिन्दाबाद हेमन सोरेन जिन्दाबाद जेल का ताला तूटेगा जेल का ताला तूटेगा आप सभी को यहां आने के लिए अपने हृते की गहराईयों से मैं आप सभी को आभार प्रकट करती हूँ जोहार है तो आज की खबर में बस इतना ही बने रहे SMP News के साथ अपना ख्याल रखें क्योंकि आप से हम आपे हमारी ताकत लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे फेस्बुक पेस को फॉलो और लाइक जरूर करें तो वहीं बिश्तित खबरों के लिए हमारे योटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आप सभी का पहुत बहुत धन्यवाद